Hello, my name is Shitiz Srivastava and this is my video blog. So मैं अपना 500वां Vlog बनाने जा रहा हूँ, यानी कि 500 vlog. So this is my 500 vlog. और इस Vlog में मैंने सोचा था कि मैं कुछ टेस्टिमोनियल्स डालूंगा। मेरे सब्सक्राइबर्स ने मुझे कुछ videos भेजे थे आ, जिस पे मैं एक कलेक्शन बनाता उनका और उसमें डालता। बट the problem was कि वो मैंने व्हाट्सएप डिलीट कर दिया और उसके साथ वो videos भी डिलीट हो गए और मैंने उन्हें एक जगह सेव किया था अपने मोबाइल में ही, वहाँ से भी वो डिलीट हो गया और मैं उनको दोबारा से डाउनलोड नहीं कर पा रहा हूँ। तो जिन लोगों ने भी वो टेस्टिमोनियल videos बनाए थे मेरे व्हाट्सएप में, अगर उनके पास नंबर है तो please send them back to me so that I will make a video and send it to you. और भी लोग जिनको मेरा चैनल अच्छा लगता है, if they want to send some videos telling me if any way my channel help them, so they can send me those videos. So आज का चैनल का जो वीडियो है, ये 500 Vlog जो है, ये it's it's a long short that I took uh, 2 years back when I decided that I'm going to make videos every day. That didn't happen. And but anyways I continued making videos. तो कुछ दिन ऐसा होता था कि मैं पाँच पाँच videos बना रहा हूँ, छः छः videos बना रहा हूँ, दस दस videos तक मैंने एक एक दिन में अपलोड किए हैं, जो मेरा हाई पॉइंट रहा है कि नौ दस videos मैंने एक एक दिन में अपलोड किए हैं। And the whole concern of mine was that I want to learn speaking and जितना हो सकता है मैं अपने आप को बोलना चाहता था। मुझे पता था कि मेरी माइंड की जो मसल्स हैं वो तभी डेवलप करेंगी जब मैं अपनी बाउंड्रीज़ को पुश करूँगा। तो पहले जब मैं बोलता था तो दो दो तीन तीन मिनट बोलता था, तो मैंने पुश कर करके उसको दस मिनट का कंटेंट बनाया, पंद्रह मिनट का कंटेंट बनाया। I never write any script, मतलब यूजुअली I don't. कभी कभी कुछ कुछ ऐसे Vlog हैं जिसे मैंने स्क्रिप्टिंग करी थी। स्क्रिप्टिंग इन द सेंस मैंने सिर्फ लिस्टिकल्स बनाए थे कि ये पॉइंट्स मुझे उसमें कवर करने हैं एंड uh, बस उतना ही किया था। पर मोस्टली जो मेरे व्लॉग्स होते हैं उसमें मैं जो किताबें पढ़ता हूँ, जो नॉलेज मैं गेन करता हूँ रियल life से, जो मेरे पास्ट एक्सपीरियंसेस हैं, उसके बारे में बात करने की कोशिश करता हूँ। I never thought I would reach this far. मतलब लास्ट ईयर ही शायद 200 videos मैंने कंप्लीट किए थे, तो मुझे लगता था कि मैं बनाऊंगा, धीमे धीमे चीज़ें चलती होती रहेंगी, पर 500 videos कंप्लीट हो जाएंगे दैट I didn't expect, पर हो गया। और उस तरह से थाउजेंड videos का भी मेरा प्लान है। और मेरा प्लान ये भी है कि मैं अब थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करूँ डिजिटल मार्केटिंग की तरफ, क्योंकि अब 500 videos हो चुके हैं मेरे चैनल में, इनफ कंटेंट है कि मैं इसको प्रमोट कर सकता हूँ। सो I was thinking कि क्यों नहीं अब मैं अपने जो videos हैं उनको और बेहतर करके ग्राफिक्स वाफिक्स भी डालूँ। हालांकि टाइम अब मुझे कम मिलता है इन सब चीज़ों के लिए, सो I will prepare कि किस तरह से मैं वो चीज़ें कर सकता हूँ। I don't know how I am going to do that, but I will do that, because मैंने आपको जैसा कि बताया, this is the philosophy that I have gained in my life. I don't care now any more how I will do it, I just care about that I am going to do it and I set a goal. वो कैसे अचीव होगा that I don't know. तो every day something happens and I get to know about something. So first the thing is, the most important thing is you set the goal and uh, then you move in that direction, and every day you see some signs कि कुछ तो होता है और some miracle होता है, कोई गॉड है, कोई यूनिवर्स है जो हेल्प करता है और कुछ तो होता है, और उसके बाद चीज़ें होनी शुरू हो जाती हैं। आज भी जैसे मैंने Instagram पे अपने बहुत सारे मैं पोस्ट डालता रहता हूँ, मतलब छः छः सात सात पोस्ट डालता हूँ जब तक फ़ोटोज़ पड़ी है मेरे पास पुरानी।
आ, पिछले Instagram से, तो वो सब मैं डालता रहता हूँ, नई नई फ़ोटोज़ भी डालता रहता हूँ। So I made it a rule कि मुझे Instagram में भी हज़ार पोस्ट करने हैं, फेसबुक में भी हज़ार पोस्ट करने हैं, मीडियम पे भी करने हैं, Quora पे करने हैं, Linkedin पे करने हैं, अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मुझे अपने पोस्ट करने हैं, जहाँ तक मैं डालता रहूँगा उन सब चीज़ों को। तो ये था कि Instagram वॉज ईजी। मैं कभी भी Instagram में ऐसे पोस्ट नहीं डालता कि मैं डेडिकेटेडली उसमें बैठा हूँ, मैं पोस्ट डाल रहा हूँ। मैंने बहुत सारी फ़ोटोज़ हैं जो सेव कर रखी हैं अपने मोबाइल में, अपने फेसबुक से, आ, पुराने Instagram से जो मैंने सेव किया हुआ था डेटा, उससे मैंने सेव कर रखी हैं। तो वो जो फ़ोटोज़ हैं वो जब भी मुझे टाइम मिलता है, मैं कहीं खड़ा होकर बोर हो रहा होता हूँ या कहीं किसी का वेट कर रहा होता हूँ, तो मैं डालता रहता हूँ। I keep on doing that. Instagram ने मुझे कई बार ब्लॉक भी किया है कि आप इतनी ज़्यादा फ़ोटोज़ डाल देते हो, तो पर anyways I keep putting that. Instagram मुझे बहुत अच्छे से ऑपरेट करना नहीं आता क्योंकि मैं बहुत पहले करता था, and I never use to focus on stories. I use to focus because I use to do digital marketing for other people. So उसमें क्या होता है कि आप कंटेंट नहीं डालते हैं तो आपको नहीं पता होता कंटेंट डाला कैसे जाता है। आप सिर्फ कैप्शन लिखते हैं डिजिटल मार्केटिंग के लिए और टैग्स वर्ड्स देते हैं और थोड़ा सा गाइड करते हैं, तो वो सब मैं करता था and I use to get money for that. But, uh, मैंने कंटेंट डाला नहीं था, तो मुझे भी अभी स्टोरीज रील्स यूज़ करना बहुत अच्छे से नहीं आता है। तो I am learning that because for the first time I am doing it for myself. पहले किसी और के लिए करता था तो it was easy to actually guide other people than to do it on your own. कई लोग मुझसे ये बात पूछते भी हैं मेरी रियल life में कि आप, uh, सबको film मेकिंग की टिप्स देते हो, आप खुद क्यों नहीं film बना रहे हो? तो भाई टिप्स देना थोड़ा आसान है, film बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। And, uh, I think there is a destiny. Destiny आपकी सबकी होती है, मतलब कितना भी आप चाहो, कभी-कभी कोई चीज़ कितना भी करना चाहो नहीं हो पाती, और कई बार आप नहीं भी चाहते हो तो चीज़ें रैंडमली होना शुरू हो जाती हैं। जैसे मेरी दो फिल्में जो मैंने बनाई थी जो रिलीज़ नहीं हो पाई, वो बनाने का मैंने कुछ प्लान किया नहीं था, पर रैंडमली चीज़ें होती गई, अपने आप होती गई। मैंने, मैं किसी के पास गया नहीं था film बनाने के लिए, चीज़ें अपने आप हुई और अपने आप बनती चली गई फिल्में, मैंने बना ली फिल्में। अब बनाना चाहता हूँ तो बनना मुश्किल हो जाता है, कई बार डर भी लगता है, कई बार इतने दिनों से नहीं बनाई है तो थोड़ा सा अंदर से होता है। But, uh, I know I have to start somewhere and I will start somewhere, and, uh, you will see me after 1 year that I am doing something and you will be proud to see me there, because a lot of subscribers, because I have only a bundle of subscribers, like 2000 लोग मुझे फॉलो करते हैं, जिसमें से करीब 100-200 लोग मुझसे कनेक्शन में रहते हैं। Uh, but they are all very nice to me and, uh, they are very connected to me. बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ऐसे हैं जो मुझे रैंडमली कॉल भी करते हैं, और कुछ सब्सक्राइबर्स ऐसे हैं जो मुझे <laughs> डेली बेसिस पे कॉल करते हैं, एवरी वीक कॉल करते हैं, बात होती है। मैं जितना हो सकता है उनके फ़ोन उठाता हूँ। अभी रिसेंटली मैंने अपना फ़ोन भी स्विच ऑफ कर दिया था, सिम बंद कर दिया, क्योंकि मैं थोड़ा सा बिजी था और मैं इतने लोगों के फ़ोन नहीं उठा पाता हूँ। सो वो सब चीज़ें बंद कर दी। और हाँ, Instagram की बात कर रहा था तो Instagram पे आज मैंने एक पोस्ट डाला था जिसमें मैं बता रहा था कि मैं अपना 500 Vlog बनाऊंगा और उसमें इतने सारी सारी सब चीज़ें करूँगा। एंड, uh, उसमें मैंने एंड में ये भी लिखा कि अगर आप में से कोई कोलैब करना चाहता है मेरे साथ कंटेंट क्रिएशन में तो वो आ सकता है। It will be unpaid thing, but I will give you the credits where it is due. Like Instagram में अगर मैं आपका कंटेंट आप कुछ भेजते हो मेरे Instagram में शेयर करने के लिए, यूट्यूब में शेयर करने के लिए, I will give you the due credit for it. And, uh, ये मैंने पहले ही बोला है कि अगर आप मेरे चैनल में अपना Vlog बनाना चाहते हो तो आप videos बना के मुझे भेजो, अपने यूट्यूब videos बना के भेजो, वो मैं अपने उसमें अगर आप शेयर करना चाहते हो तो मैं अपने चैनल में शेयर कर सकता हूँ उसको।
So these are the things. But जो Instagram में जो कमेंट आया था किसी कॉस्टलेस थॉट, शायद uh, नाम मुझे अभी सही से याद नहीं है, बट uh, उस बंदे ने बहुत अच्छा सा कमेंट किया था एंड he said कि सर आप इतनी सारी चीज़ें कर रहे हो विच कन्फ्यूजेज अस, कि आप इतने सारे गोल्स रखते हो कि ये सारी चीज़ें मुझे करनी है इस साल, छः महीने में एक film बनानी है और ये करना है और वो करना है, तो मुझे लगता है कि ये चीज़ें इतनी आसान नहीं है, आप कैसे ये सब चीज़ें प्लान करते हो। और ये चीज़ हमें कंफ्यूज करती हैं because ऐसा लगता है कि ये चीज़ें इंपॉसिबल हैं, फिर भी आप कर रहे हो और आप ओवर डिज़ायर कर रहे हो, फिर से ओवर एम्बिशियस कर रहे हो और अपनी जो बात है उनको ही काट रहे हो। हाँ, आपका सोचना सही है बहुत हद तक, but over the time what I have realise is that sometimes you have to keep the goals which, uh, which actually for which you actually lose your sleep. तो अगर मैं बहुत ईजी गोल्स रखता हूँ साल भर के लिए तो फिर क्या होता है कि वो चीज़ें नहीं होती हैं, आप उनको उतने तरह से उतने शिद्दत के साथ उतने हार्ड thinking के साथ डिज़ायर नहीं करते हो तो चीज़ें होती नहीं हैं। सो गोल्स आपको बहुत सारे रखने पड़ते हैं। बहुत सारे लोग न्यू ईयर्स में गोल्स रखते हैं पर वो गोल्स कभी पूरे नहीं होते। उसके पीछे कारण यह है कि they expect too much, they expect कि जितने गोल्स उन्होंने लिखे हैं वो सबके सब पूरे हो जाएंगे। पर मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपने कोई बहुत सारे गोल्स लिखे हैं न्यू ईयर में और आपके अगले साल के एंड तक अगर आप उसको ट्वेंटी थर्टी फोर्टी परसेंट भी अचीव कर लेते हो then that is more than enough. तो गोल्स आपको जो है ना वो कभी भी मीट नहीं होते हैं। ये मैंने स्टैटिस्टिकली देखा है ओवर the years, मैंने जितने भी गोल्स रखे हैं मैंने उनमें कभी भी कोई गोल मीट अप नहीं किया। But over the time I found something that over the time twenty thirty percent भी जो मैंने अचीव किया that actually made me move forward. आज मैं जिस भी लेवल पे हूँ, मैं जिस भी नॉलेज लेवल पे हूँ या फिर जिस जगह पे हूँ जहाँ पे लोग मेरी तारीफ़ करते हैं या मैंने इतने व्लॉग्स बना लिए या इतने आर्टिकल्स लिख लिए, उसके पीछे सिर्फ एक चीज़ है कि मैं पुश करता रहा अपने आप को। लास्ट ईयर के दिसंबर में मैं 500 व्लॉग्स पूरे करना चाहता था पर नहीं हो पाया। अभी मार्च का एंड चल रहा है, एंड हाँ एंड ही चल रहा है, नहीं मार्च का मिड, सॉरी फरवरी का एंड चल रहा है, एंड सॉरी <laughs> मार्च का फर्स्ट वीक चल रहा है। मैं खुद कंफ्यूज हो जाता हूँ डेट्स के चक्कर में, कैलेंडर है नहीं मेरे पास। सो मार्च का फर्स्ट वीक चल रहा है और मैं अब जाके अपना 500 वीडियो डाल रहा हूँ, which I didn't plan. Something push हो गई, चीज़ें पुश होती गई, मैं चीज़ें उस तरह से नहीं कर पाया जिस तरह से मैं करना चाहता था। But that doesn't matter, what matters is that you keep pushing yourself, you keep pushing yourself. अगर आपने एक चीज़ डिसाइड की है और आप उस चीज़ को नहीं कर पाते, that doesn't mean that you won't be able to do it. So मैंने film बनाने का प्लान किया है and I am not putting this condition कि मैं शायद बना ही लूँगा, but what will happen is that because I have set a deadline for it, I will start working towards it. I will at least write the screenplay, I will at least make the budget, I will start approaching producers. So at least मेरे एंड पे जो चीज़ है वो मैं कर सकता हूँ। अगेन जैसा मैं बताता हूँ सेनेका की फिलॉसफी जो मैं फॉलो करता हूँ, या रियान हॉलीडे जो सेनेका को फॉलो करते हैं उनको मैं फॉलो करता हूँ। सो उनका जो thinking है वो मुझे अच्छा लगता है। आपकी अपनी बिलीफ्स हैं, आप अपनी बिलीफ्स के हिसाब से चीज़ों को फॉलो करते हो, मेरी ये बिलीफ्स हैं। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे हाथ में जो चीज़ है वो ये है कि मैं film की स्क्रिप्ट लिख सकता हूँ, मैं बजट बना सकता हूँ, मैं प्रोड्यूसर्स को अप्रोच कर सकता हूँ। सो वो चीज़ें मेरे कंट्रोल में है, मैं वो चीज़ कर सकता हूँ। There are things which are not in my control which I keep on trying, and वो ये है कि क्रू इकट्ठा करना है, शूट करना है, पैसे इकट्ठे करने हैं। And the thing is I will keep on trying it because The more you try, the more things happen, and you do not quit until unless you win. So I will win because I'm not trying to quit and I'm continuously doing it. कुछ ना कुछ मैं करता रहता हूँ, दिन भर मैं कुछ ना कुछ करता रहता हूँ। I am not all over the place. Basically मेरे को पता है कि फोकस का इश्यूज होते हैं कि अच्छा चलो आप यहाँ से वहाँ जाते हो, यहाँ से वहाँ जाते हो, but that is a struggle ना, that is a struggle of life, that is a struggle of human beings कि आप इधर से उधर फ्लक्चुएट करते हो, आप एक दिन में कभी चेंज नहीं होगे। कई बार जैसे कुछ मैं, जब मैं अपना Instagram अभी चला रहा था तो मेरे जो पोस्ट हैं वो मेरे फॉलोअर्स से भी ज़्यादा है, मेरे फॉलोअर्स उतने ज़्यादा नहीं है। तो बहुत लोगों ने मुझे ये भी बोला कि तुम्हारा Instagram तो चल नहीं रहा, तुम तो बड़े डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट बनते हो करके। What they don't understand is कि उनको ना success तुरंत चाहिए होती है कि अगर मैंने कोई एक, कोई एक चीज़ डाली, कोई कॉम्पिटिशन डाला और लोगों ने उसमें वॉलंटियर नहीं किया, सो उनको लगता है कि अच्छा चलो इसको तो कुछ आता ही नहीं है। बट दैट डजेंट मीन कि आप एक चीज़ करोगे तो आपको हमेशा success मिलेगी ही मिलेगी उसमें, ऐसा नहीं होता है। आप कोई भी चीज़ करोगे ओवर द टाइम वो चीज़ बेटर होती है, तो आपको पेशेंस रखना पड़ता है। And that was a patience that I learn in my life कि आप जब भी शुरू करोगे, सोशल मीडिया शुरू करोगे या कोई भी काम शुरू करते हो, आप गिटार लर्निंग शुरू करोगे, एक दिन दो दिन में पाँच दिन में कुछ नहीं होता है। You have to give a lot of effort. आपको स्टैंड अप कॉमेडियन बनना है, आपको राइटर बनना है, आपको कुछ भी करना है अपनी life में, you have to give time to it. आपको समय देना पड़ता है, उसमें साल दो साल तीन साल देने पड़ते हैं, and that's how things start to happen. But relentlessly आपको उस चीज़ के पीछे पड़ना पड़ता है, आपको काम करना पड़ता है। सो uh, मैं भी ये कहूँगा कि आप पहले तो बहुत सारे लोग ना बहुत ज़्यादा पेशेंस लूज़ करते हैं, मतलब कि उनको चीज़ें ना तुरंत चाहिए होती हैं कि अभी के अभी तुझे चीज़ें मिल जाएँ। That is not going to happen. मैंने भी बहुत सारी चीज़ें करने की कोशिश करी, नहीं हुई, but that is the way you learn ना। मेरे को कोई सिखाने वाला तो था नहीं, कोई ऐसा गॉड फादर तो है नहीं, मेंटर है नहीं, और आपके पास भी ऐसा कोई है नहीं जो आपको कंधे पर हाथ रख के कहे कि चलो मैं तुम्हें हेल्प करता हूँ, मैं तुम्हें पैसे देता हूँ, ये करो, मैं तुम्हें ये देता हूँ, ऐसा चीज़ करो। ऐसा कुछ नहीं होने वाला। आप चीज़ें करते हो, आप गलतियाँ करते हो, आप सीखते हो उनसे, फिर आप कोई और डिसीजन लेते हो, फिर एक दिन आपको कुछ और सीखने को मिलता है, फिर आप उसके बेसिस पे कुछ और चीज़ें करते हो। अभी मैं किसी के लिए कुछ काम कर रहा था, वो मुझे फोर्सफुली करना पड़ा, एक कोर्स डेवलप करना पड़ा जिसमें राइटिंग का काफ़ी काम था। उस राइटिंग का काम को करते करते मुझे ये ध्यान आया कि भाई मैं खुद, मैंने लिखना बंद कर दिया, पढ़ना बंद कर दिया, because I was engaged in this college activity जिसमें मैं पढ़ा रहा हूँ, और चूँकि मैं अकेडमिक्स पहली बार पढ़ा रहा था, so it was difficult for me to handle everything, the pressure and everything. So धीमे धीमे अब मैं अकस्टम्ड हो रहा हूँ उसको लेके, तो अब मुझे थोड़ी फ्रीडम मिलती है कि मैं सोच सकता हूँ कुछ और चीज़ें करने की, तो अब वो धीमे धीमे चीज़ें होंगी। But, uh, do not be harsh on yourself. This is one more thing that I learned recently, because I am too harsh on myself. If something wrong happens in my surroundings, most of the time I blame myself कि अच्छा मेरी वजह से कोई ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, या मैंने तो कुछ गलती नहीं करी है, या मे बी मैं ही, जैसे कुछ बच्चों को मैंने पढ़ाया था और उन्होंने, आ, जब वाई वाई एग्जाम्स हुए तो अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दिया, तो आई वॉज लाइक कि अच्छा मैंने शायद उनको अच्छा नहीं पढ़ाया क्या, मतलब शायद मैंने मेरी तरफ से कुछ गलती हुई है। So one of the My friends told me कि तुम अपने ऊपर हार्श क्यों हो रहे हो, तुम अपनी तरफ से तो कोशिश कर रहे हो, मे बी वो नहीं समझ पा रहे हैं ऐसा करके। But the thing is stop being harsh on yourself. I I I am very harsh on myself. If I am not doing something every day I become very harsh on myself, I start blaming myself, punishing myself. So मैं पनिश करता हूँ अपने आप को, और कई बार मैं अपने आप को आ, सज़ा देता हूँ इस तरह के कि मैं सोता कम हूँ या खाता कम हूँ या फिर मैं कुछ और करने लग जाऊँगा। सो, मुझे लगता है कि हर किसी को आ, पहले तो अपने आप को बहुत ज़्यादा जज करना छोड़ना चाहिए, और बहुत सारे लोग अपने आप को जज भी करते हैं कि हम इसमें अच्छे नहीं हैं, हम उसमें अच्छे नहीं हैं। हाँ, रिसेंटली एक और चीज़ है जो इससे कॉन्कर करने के लिए मैंने सीखी है, और वो है power of affirmations, which actually works. आप अपने बारे में कुछ बोलते हो कि अच्छा मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, मैं बहुत अच्छा इंसान हूँ, मैं बहुत ये हूँ, मैं बहुत वो हूँ, इस तरह की चीज़ें आप बोलते हो तो it works actually, the positive affirmations works. आप अपने आप से वो चीज़ें बोलना शुरू कर दो। This is the accumulation of all the thoughts that I have done over the years. और इसके अलावा जो 500 व्लॉग से मैंने सीखा है वो यही है कि you just keep on doing things, and that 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 is the keyword to it. I don't know what will happen after 1000 vlogs. I don't know whether uh, I will reach 1 million subscribers or not. बाकी लोग तो पहुंच ही रहे हैं और बहुत तेज़ी से पहुंच रहे हैं, and uh, my journey is quite slow in terms of that, but uh, it doesn't matter. What matters is that I'm doing it, and uh, I started late. I started a lot of things late. Film making मैंने लेट स्टार्ट की, यूट्यूबिंग मैंने लेट स्टार्ट की, डिजिटल मार्केटिंग अब मैं जाके स्टार्ट कर रहा हूँ कि Instagram फेसबुक पे मुझे थोड़ा सा एक्टिव होना है। And but it was necessary, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं फेसबुक Instagram करता था then it was not in my control. मैं Instagram करता था तो बहुत देर तक ऐसे बैठ के आप टाइम पास कर रहे हो, उसमें टिकटॉक कर रहे हो तो उसमें बहुत देर बैठ के टाइम पास कर रहे हो, या फेसबुक कर रहे हो तो आप उसमें बहुत टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो। सो अभी because I didn't do it for year और टू ईयर्स, मैं बिल्कुल भी Instagram पे नहीं था, फेसबुक मैंने बंद कर दिया अपना। सो, उस चक्कर में क्या हुआ कि I lost my interest in that. तो मैं अभी जाता हूँ फेसबुक पे भी तो अभी अपना पोस्ट डालने के लिए जाता हूँ, Instagram भी जाता हूँ तो अपना पोस्ट देखता हूँ, या फिर मैं सिर्फ रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से जाता हूँ। मैं दूसरों की अगर प्रोफाइल भी देख रहा हूँ तो मैं सिर्फ ये देखता हूँ कि उनकी प्रोफाइल में ऐसा क्या है कि why their profiles are working, what kind of photos they are putting. And फिर मैं यूट्यूब पे वीडियोस भी देखता हूँ कि मोबाइल फोटोग्राफी कैसे होती है। See you have to learn everything and little by little आप धीमे धीमे चीज़ें सीखते हो। और एक चीज़ मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप टेड टॉक्स बहुत सारे देखो, जो कि मैं बहुत सारे टेड टॉक्स देखता हूँ। और आज भी मैं तीन चार टेड टॉक्स देख रहा था, और मतलब मैं आज कपड़े प्रेस कर रहा था अपने बैठ के, सो टेड टॉक्स देख रहा था बैठ के। So listen to a lot of audio books, listen to a lot of TED talks, because TED talks जो होते हैं वो आपको बहुत सारी चीज़ें सिखाते हैं। तो आज एक टेड talk मैं देख रहा था जिसमें एक बंदा बताता है कि he used to go to his office, और ऑफिस जाने के रास्ते में उसको 45 मिनट का टाइम लगता था, इसमें वो गाने सुनते हुए जाता था। तो उसने डिसाइड किया कि वो गाने नहीं सुनेगा और वो कुछ ट्यूटोरियल सुनेगा। तो उसने जर्मन लैंग्वेज के ट्यूटोरियल्स डाउनलोड किए, खरीदे कहीं से, और उसको फिर सुनता रहा। छः महीने में उसको जर्मन लैंग्वेज आ गई।
So the thing is you do not have to waste time. हम लोग बहुत सारी चीज़ें एंटरटेनमेंट के लिए करते हैं, बहुत सारी चीज़ें इसलिए बनाई जाती हैं कि हम एंटरटेन हों, क्योंकि हमारा माइंड उस तरह से वर्क करता है। और चूँकि जो ऊपर लोग बैठे हैं उनको पता है कि हमारा माइंड एंटरटेनमेंट सीख करता है, तो वो उस चीज़ को एक अच्छा सा एंटरटेनमेंट पैकेज बनाते हैं, फिर कुछ पैसा दे के आपको बेच देते हैं और आप चूँकि एंटरटेन होना चाहते हो तो आप उस पैकेज को ख़रीद लेते हो और इसी तरह अपना टाइम वेस्ट करते हो। 90% of content on YouTube is just wasting your time. You are not learning anything, you are not doing anything. And, uh, if that is your plan for life then it is perfectly okay. And today only I have learn, मतलब लर्न क्या है तो पहले से मैं जानता हूँ, पर यह है कि फिर से रीअफर्म होता है ना, फिर से आपके दिमाग में चीज़ें आती हैं that if you are with the losers, if you are with the people who are not ambitious, then you will become like them. आप भी एक लूज़र हो जाओगे, आप भी एक नॉन एम्बिशियस बंदे हो जाओगे। मैं कोशिश करता हूँ कि मैं निगेटिव लोगों के साथ ना रहूँ, या कई लोग ऐसे हुए हैं जो फ़ोन करके निगेटिव बातें करते हैं, मैं उनसे भी कटने की कोशिश करता हूँ या उन्हें ब्लॉक कर देता हूँ, क्योंकि जो लोग एम्बिशियस नहीं हैं, जो लोग करना नहीं चाहते हैं या जिनके अंदर पेशेंस नहीं है, they will rattle you, they will irritate you. और आपको इरिटेट नहीं होना है, आपको पेशेंस लूज़ नहीं करना है। पेशेंस एक ऐसी चीज़ है जो हर वक्त आपके साथ नहीं रहती है। Every morning you have to get up and motivate yourself to do something, and that is the core idea of doing anything. जो 500 Vlog मैंने आज कंप्लीट किए हैं उसके पीछे आ, अगर मैं देखूं तो कोई एफर्ट नहीं लगा है। मतलब मैंने एफर्ट करना ही बंद कर दिया था। मैं सिर्फ कैमरा उठाता था और शूट करता था या लैपटॉप का सेटअप करता था, फिर उसके बाद मैं शूट करता था। आ, मैंने कोई एफर्ट करने की कोशिश नहीं करी। अगर मैं बहुत ज़्यादा एफर्ट करता तो शायद मेरे videos और अच्छे बनते, पर शायद मैं 500 videos तक पहुंच भी ना पाता। वो जो, जो आज जो अकम्प्लिशमेंट की फीलिंग आ रही है मुझे, वो शायद कभी आती भी नहीं। और अब कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी आते हैं, कुछ ज़्यादातर पॉजिटिव कमेंट्स हैं, पर कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी आते हैं जिनको लगता है कि मैं जस्ट because कई बार फेलियर्स की और कई बार ऐसे चीज़ों की बातें करता हूँ जो बहुत ही प्रैग्मेटिक हैं, वो उनको लगता है कि मैं बड़ा डिप्रेस्ड हूँ, <laughs> पर life उसके अपोजिट जा रही है मेरे। मैं एक्चुअली आजकल काफ़ी एंजॉय करता हूँ life को। सो पहले भी करता था, बट जस्ट because कि मैं आपसे कोई ऐसी चीज़ बता रहा हूँ जो कि आपको सुने में ऐसी लगती है कि डिप्रेसिंग है या सैड है, तो इसका मतलब ये नहीं वो आप मुझको जज करने लगोगे उसके ऊपर, क्योंकि हर आदमी दूस-, आप, मैं कुछ भी समझाऊंगा, मुझे पता है कि ये बहुत बात सत्य है कि आप, मैं आपको कुछ भी समझाऊंगा, आप उसको मेरे पर्सपेक्टिव से नहीं लोगे, आप उसे अपने पर्सपेक्टिव से लोगे, क्योंकि आपके पास भी अपनी नॉलेज है, बैकग्राउंड है, पास्ट एक्सपीरियंसेस है, आप उसके बेसिस से मेरी बातों को जज करोगे। मैं बार बार ये कहता हूँ कि अगर आप लूडो खेलने जा रहे हो तो आप चेस के रूल्स इस्तेमाल नहीं कर सकते, लूडो के गेम में लूडो के रूल्स इस्तेमाल करोगे। मैं जो बातें आपको बताता हूँ बॉलीवुड के बारे में या जिस इंडस्ट्रीज़ में मैं रहा हूँ film इंडस्ट्री में, उसके बारे में जो बातें बताता हूँ वो सिर्फ वो हैं जो मेरे एक्सपीरियंसेस हैं। वो वन साइडेड भी हो सकते हैं, वो शायद मेरे एक्सपीरियंसेस ही हैं, तो वो सही गलत कुछ नहीं होता है उसमें। मतलब मैं आपको सिर्फ बताता हूँ कि ये एक्सपीरियंसेस मेरे हुए हैं, now you go and try to save yourself from that. आप कुछ और गलतियाँ करो, आप किसी और तरीके से सक्सेसफुल हो, because कुछ चीज़ें मैंने जो नोट करी हैं जो शायद मुझे लगता है कि इसी तरह से होती हैं और ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए, ये चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए, तो वही चीज़ें मैं आपको बताता हूँ कि ये चीज़ें मत करिए, इस तरह की चीज़ें हैं। पर कई चीज़ें जो हैं वो आपके बिलीफ्स को तोड़ती हैं, या आपने जो सोच रखा है, एज्यूम कर रखा है दुनिया के बारे में या बॉलीवुड के बारे में या film इंडस्ट्री के बारे में, वो जब उसे तोड़ती हैं तो आप इरिटेट हो जाते हो। तो आप उस चीज़ को ना समझने के बजाय मुझे गाली देने लगते हो। But you can not argue with the facts. आप फैक्ट्स के साथ आर्ग्यू नहीं कर सकते हो। जो मेरे साथ हुआ है वो फैक्ट है, वो ट्रुथ है, क्योंकि वो रियल एक्सपीरियंस है। आप जिस भी शहर में हो, आप बॉलीवुड में नहीं आए हो, मुंबई में नहीं आए हो, तो आपको वो एक्सपीरियंसेस नहीं हुए हैं। मेरे एक्सपीरियंसेस सही गलत कुछ भी हो सकते हैं, क्योंकि अगेन वन साइड पर्सपेक्टिव है, बट वो हुए हैं, वो फैक्ट हैं, और मैं आपको एज इट इज़ उनको बता रहा हूँ। और मैं बताता हूँ ये कि आप उनसे क्या सीख सकते हो, वो आपको देखना है। मैं तो सिर्फ एक चीज़ बता रहा हूँ कि मेरे साथ ऐसा हुआ है और मेरी बिलीफ ऐसी है कि वो चीज़ इसलिए हुई है कि ऐसा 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 चीज़ें इस तरह से होनी चाहिए, बट आप उससे क्या सीखते हो। मैं दुनिया भर की नॉलेज आपको दे सकता हूँ, पर उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। मैं कोर्स भी चला रहा था जो आपको पता है, पर उसमें लोगों ने कुछ बवाल कर दिया कि आप पैसे ले रहे हो लोगों से, तो मैं फ्री में तो पढ़ाऊंगा नहीं, जाहिर सी बात है, मैं क्यों अपना टाइम दूंगा आपको फ्री में पढ़ाने के लिए, कोई चाचा मामा के लड़के तो है नहीं। सो एनीवेज, तो जो कोर्स था वो इसलिए था कि आप चीज़ों को समझ सको, उससे मैं आपको नॉलेज देता। पर मैं आज आपको एक बहुत ही सीक्रेट बताता हूँ उस चीज़ का कि आपको मुंबई जाने के लिए किसी नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, किसी टैलेंट की ज़रूरत नहीं है, कुछ हार्डवर्क की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ अपना एटीट्यूड चेंज करो, क्योंकि जो इनर एटीट्यूड है लोगों का वो ही गड़बड़ है, वो इनर मैकेनिज्म ही गड़बड़ है, जिसके चक्कर में लोग हर जगह, आप किसी भी फील्ड में जाओ, आप film लाइन में जाओ या आप कॉर्पोरेट में जाओ, आप सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जाओ, आप किसी भी इंडस्ट्री में जाओ, आप फेल होगे क्योंकि आपका इनर प्रॉब्लम है। आप कितनी किताबें पढ़ लो, आप कुछ भी कर लो, आपकी फेलियर तय है अगर आप अपने इनर एटीट्यूड को चेंज नहीं करते हो। मैं हमेशा ऐसा मानता हूँ कि आपको मैं नॉलेज दे सकता हूँ, आपको मैं थ्योरीज दे सकता हूँ, आपको मैं हार्डवर्क करा सकता हूँ, पर अगर आपका एटीट्यूड गड़बड़ है तो मैं कुछ नहीं कर सकता। Your attitude is the key to everything. You you can gain knowledge any time you want. आप कितनी किताब पढ़ के नॉलेज गेन कर सकते हो, आप एक्सपीरियंस गेन कर सकते हो, पर एटीट्यूड वो आपको कोई नहीं सिखा सकता, वो आपको खुद ही करना पड़ेगा। बहुत लोग हैं मुंबई में जिनको मैं जानता हूँ जो बहुत नॉलेजेबल हैं, जिनको बहुत एक्सपीरियंस है, बीस बीस पच्चीस पच्चीस साल का एक्सपीरियंस है, पर फिर एक पच्चीस साल का लौंडा आता है, धर्मा प्रोडक्शन से एक film बनाता है और ये सारे उसके अंदर में काम कर रहे होते हैं, और ये मैंने लगातार होते हुए देखा है। तो इसलिए मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि it nothing matters more than your attitude. आप इनर मैकेनिज्म को अपने चेंज करो, आप ये चेंज करो कि आप किस तरह से बिहेव करते हो लोगों के साथ। और मैं ये भी आपको कहूँगा कि the most important thing in this world is not knowledge, is not experience, is nothing, is it's human management. आप लोगों से कैसे डील करते हो, that makes all the difference. Charles Schwab करके एक बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उनके बारे में अगर आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि he was very good with people and he had no education, formal education, but he became one of the vice presidents of one of the biggest steel companies of US at that time, and he was one of the richest man in the world. And, uh, उनका सिर्फ एक ही फंडा था कि वो he was very good with people, he knew how to deal with people. So ये एक चीज़ है जो आपको सीखनी पड़ेगी कि आप लोगों से कैसे डील करो, क्योंकि अगर आप देखो तो film आप किसके लिए बना रहे हो, लोगों के लिए। film आप किसके साथ बना रहे हो, लोगों के लिए। film आप पिच किसको कर रहे हो, लोगों को कर रहे हो। It's all for people. लोग पैसा कौन दे रहा है आपको, लोग ही दे रहे हैं।
पैसा किस पे लगा रहे हो? लोगों पे लगा रहे हो। Film किसके साथ बना रहे हो? लोगों के साथ ही बना रहे हो। So it's always people, you are working with people 24 hours. So if you seclude yourself from people and don't try to even learn how to deal with people, then I think nothing is going to happen for you. आप, अ, पैसा कमाने की मशीन बनोगे तब भी आप पैसा कमाने की मशीन बनना चाहते हो तो भी आपको लोगों से डील करना पड़ेगा। No matter what you do in life, you can not ignore people. Huge population, 8 billion population है दुनिया की, कहाँ लोगों को इग्नोर करोगे? तो do not try to ignore people, do not go and sit inside your room thinking about life and what is the meaning of life, what is the reason of life. वो बेवकूफ़ी के थॉट्स सोचने बंद कर दो। ये फिलोसफी के थॉट्स हैं जो 50-60 साल के हो जाना उसके बाद सोचना, उससे पहले सोचने की ज़रूरत नहीं है। तो वो उस टाइम पे सोचना आप, पर उसके पहले अभी सिर्फ पैसा कमाने की सोचो। Don't become rich and then philosophise later. आप अभी फिलोसफी के चक्कर में मत पड़ो। मैं इतने बच्चों से मिलता हूँ, इतने लोगों से मिलता हूँ जो डिप्रेशन के शिकार हैं, जो बोलते हैं खुद कि मैं डिप्रेशन का शिकार हूँ, कुछ बोलते हैं कि मेरा सेक्सुअल इश्यूज़ हैं, कुछ बोलते हैं कि मेरे मेंटल इश्यूज़ हैं, कुछ बोलते हैं मैं साइकोलॉजिस्ट को दिखा रहा हूँ, कुछ बोलते हैं मेरे दिखाने की नौबत आ चुकी है। हर किसी को ऐसा लगता है कि उसके घर में एक ट्रेजिडी हुई है। बेसिकली ट्रेजिडी हुई नहीं होती है, they want tragedy to happen because they personally, because of those story सुनिए ना जिसमें किसी आदमी के साथ कुछ बुरा होता है फिर वो सक्सेसफुल हो जाता है, मतलब life एक थ्री सिक्सटी डिग्री, थ्री सिक्सटी नहीं सॉरी वन एट्टी डिग्री चेंज लेके आती है और आप, अ, की life एकदम चेंज हो जाती है। सो लोग, लोगों को ऐसा गलतफहमी है कि अगर आप स्ट्रगल नहीं करोगे तो आप सक्सेसफुल नहीं होगे, अगर आपकी life में दुख नहीं होगा तो आप कभी खुश नहीं हो सकते। तो ये बेवकूफ़ी के थॉट्स हैं, ये ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि आपके घर में अगर ट्रेजिडी नहीं होगी तो आधी ज़्यादा ट्रेजिडी तो उनकी खुद की मन की बनाई हुई होती है। बहुत ही सिंपल ट्रिवियल चीज़ों को वो बहुत ही एग्जेगरेटेड मैनर में सुनाते हैं और आपको लगता है कि यार इतना बड़ा तो कोई इशू भी नहीं जितना है बना रहा है, जिसको लेकर वो डिप्रेस है या जिसको लेकर वो इतना परेशान है, वो इतना बड़ा इशू है भी नहीं। अगर वो सिर्फ अपना माइंड का thinking चेंज कर ले तो वो प्रॉब्लम कभी भी सॉल्व हो सकती है। तो आपकी जो मैक्सिमम प्रॉब्लम्स हैं life की, मैक्सिमम टेंशन है life की, वो सिर्फ आपकी बनाई हुई हैं। तो उनमें सोचना बंद कर दो। सबसे पहले आपकी प्रॉब्लम्स अपने आप सॉल्व हो जाएंगी। कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जो सॉल्व नहीं हो सकती। अगर ऐसी कोई है जो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो सकती तो आप फिर उसमें कुछ कर ही नहीं सकते ना, फिर आप टेंशन को ले रहे हो। तो दोनों ही केसेस में आप ही जीत रहे हो। जो प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है या तो जो सॉल्व करो, नहीं हो सकती है तो चुपचाप बैठ जाओ, क्योंकि सॉल्व ही नहीं होनी हो तो फिर टेंशन किस बात की है। सो फंडा वही है कि आप बहुत सारे लोग ना फर्जी चीज़ों में अपना दिमाग लगाते हैं because they have so much time to think about those things. Why do you have so much time? You have so much time because you are not taking action. If you have time to think, better not think, take the fucking action. जितना आप एक्शन लोगे लोग उतने सक्सेसफुल होंगे। आज ही मैं किसी को, आज नहीं कल किसी को बता रहा था मैं कि मुंबई में बहुत सारे rich लोगों से, मिलियनर्स बिलियनर्स से मिला, उन सारे लोगों का आईक्यू लेवल बिल्कुल नीचे था। मतलब उनको दे, उनसे बात करके मुझे लगता था कि मैं तो बड़ा इंटेलिजेंट हूँ कि मुझे इतनी नॉलेज है, मैंने इतनी किताबें पढ़ी हैं, मेरा आईक्यू लेवल उनसे ज़्यादा है, ऐसा ऐसा करे फलाना ढिमाका। But they were fucking rich. 5,000 करोड़ों के एम्पायर, 1,000 करोड़ के एम्पायर, ऐसे ऐसे लोग थे। And they don't fucking worry about anything in life. इतना पैसा है उनके पास।
बट उनके पास एक चीज़ थी जो मेरे पास नहीं थी। मैं बैठ के किताबें पढ़ता था, वो बाहर निकल के काम करते थे, लोगों से मिलते थे, और that's why they were successful. तो स्टैटिस्टिकली अगर मैं देखूँ तो जो सक्सेसफुल लोग हैं वो वही हैं जो घर से बाहर निकलते हैं। टीचर्स को देखो, उनको इतनी नॉलेज होती है, जो हमारे स्कूल में टीचर पढ़ाते हैं, इतनी नॉलेज होती है, इतनी किताबें पढ़ी होती हैं, उसके बाद भी they are not that rich. Why? Because they don't take action, they don't meet enough people, they focus on books. Books पढ़ना अच्छी बात है, बट उसके लिए आपको टाइम डिवोट करना पड़ेगा। किसी भी एक चीज़ को अपनी life पे डोमिनेट मत होने दो, वो भले लड़की हो, लव हो, books हो, टैलेंट हो, आर्ट वर्क हो, कोई भी चीज़ हो, किसी भी चीज़ को अपनी life पे हावी मत होने दो। जो भी टाइम मिलता है आप उसको एंजॉय करो। हर चीज़ को क्रिटिसाइज़ करना ज़रूरी नहीं है, हर एक कल्चर को क्रिटिसाइज़ करना ज़रूरी नहीं है। आप आजकल हर चीज़ का मुद्दा बना हुआ है। अभी वो रिसेंटली वो हुआ था कि इसमें मिंत्रा में किसी को वो लड़की का वजाइना दिख रहा था तो उसके ऊपर उसने केस कर दिया। फिर ऐसे पचास लोगों उसके ऊपर केस हुआ कि वो फेमिनिस्ट हैं, सेक्सुअल हरासमेंट और ऐसा वैसा प्लान धमाका करके चीज़ें चल रही थी उसमें। तो I was reading about those and I was like कि लोग किसी भी चीज़ में इशू बना देते हैं because they have so much time to think. आ, हमें किसी को मॉडर्न कल्चर पसंद है, किसी को नहीं पसंद है, किसी को वेस्टर्न कल्चर पसंद है, किसी को नहीं पसंद है। बस no one is focusing on them, they are focusing on the external world कि दुनिया में क्या चल रहा है, दुनिया में क्या प्रॉब्लम्स है। अरे अपनी प्रॉब्लम तो पहले सॉल्व करो, फिर दुनिया की प्रॉब्लम सॉल्व करना। दुनिया की प्रॉब्लम सॉल्व करने का सबने जिम्मा उठा रखा है कि हमें दुनिया बदलनी है, हमें ऐसा करना है, अपने वैसा करना है। पहले अपना, अपने आप को बदलो, अपना घर बदलो, अपना मोहल्ला बदलो, उसके बाद दुनिया बदलने निकलना। तो सबको दुनिया से प्रॉब्लम्स हैं कि दुनिया में ऐसा हो रहा है, कोई कहता है रेस्टोरेंट बड़े एक्सपेंसिव हैं, कोई कहता है कि ढाबे ख़त्म हो रहे हैं, कोई कहता है कि जानवरों पर अत्याचार हो रहे हैं, कोई कहता है कि वहाँ लोग मर रहे हैं, कोई कहता है रेप ज़्यादा हो रहे हैं, कोई कहता है मर्डर ज़्यादा हो रहे हैं, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है। You are feeded with all this kind of knowledge और आप उससे अपने दिमाग को चेंज करते रहते हो। I think we should stop working on all these thoughts, stop caring about what is happening in this world, just take that this is the world, ये दुनिया है, अब ऐसी ही है तो क्या कर लोगे, तुम्हें मिली है तो जियो अब यहाँ पे, ठीक है। और ज़्यादा इतना, इतना, इतनी ख़राब दुनिया भी नहीं है, बहुत मतलब टेक्नोलॉजिकली एडवांस दुनिया है, तुम बहुत अच्छे टाइम में पैदा हुए हो जहाँ पे technology बहुत एडवांस हो चुकी है, चीज़ें बहुत ही ईजी हो चुकी हैं, एंड because चीज़ें बहुत ईजी हो गई हैं इसलिए आपके पास टाइम बहुत ज़्यादा है। पहले औरतें दिन भर खाना बनाती थीं, आज सिर्फ एक घंटे में खाना बना के तैयार कर देती हैं, because गैस भी सामने है, चूल्हा नहीं जलाना पड़ता है, आपके मिक्सी में सब्जियां पिस जाती हैं, तुरंत खाना बन जाता है, कुकर है आपके पास, सब्जी तुरंत गल जाती है। पहले ये सब चीज़ें नहीं थी, पहले ये सब चीज़ें करने में पूरा दिन निकल जाता था, जो अभी औरतें एक घंटे में दो घंटे में खाना बनाती हैं। शेफ़ जो होते हैं, मेल शेफ़ जो होते हैं, वो एक घंटे दो घंटे में खाना बना लेते हैं। कहने का मतलब यह technology ने हमारी life ईजी की है, हमें बहुत सारा टाइम दे दिया है। So instead of wasting that extra time जो हमें technology ने, जो इस ह्यूमन सिविलाइजेशन ने जो एडवांसमेंट्स किए हैं उसने दिया है, उसको वेस्ट करने के बजाय हम उसको किसी बेटर काम में भी लगा सकते हैं। तो वो मुझे लगता है हमको करना चाहिए। And again I didn't have anything to say, 500 vlog है, मैं सिर्फ बोलता जा रहा हूँ, बोलता जा रहा हूँ, बोलता जा रहा हूँ, बिकॉज आज मैंने सोचा था कि मैं 30 मिनट का वीडियो बनाऊँगा, लगातार बोलता रहूँगा। सो एनीवेज 27 मिनट तो हो ही गए। सो Thank you everyone, everyone who is watching this video. मुझे लगता नहीं है यहाँ तक कोई पहुँचा होगा 27वें मिनट तक, पर जो भी पहुँच चुके हैं यहाँ तक, मतलब वीडियो देखते देखते, उनसे मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि please keep watching my videos if you like them and do share, share, subscribe करें, उसको सब्सक्राइब करते रहें and, uh, send me testimonials if you like my videos and, uh, do not ask me same questions again and again. आप नए नए सवाल पूछें, 500 Vlog हो चुके हैं, आप नए नए सवाल निकाल निकाल के लाओ तो उसका मैं जवाब देता हूँ। और मैं कुछ चेंजेस करूँगा यूट्यूब चैनल में अपने आगे भविष्य में, and that you will eventually see कि मैं क्या चेंजेस करने वाला हूँ। एंड, uh, आई प्रॉमिस कि videos तो आते रहेंगे लगातार, हज़ार videos तक तो मैं रुकूंगा नहीं, हज़ार videos तक मैं बनाता रहूँगा लगातार। और उसके बाद I don't know, मतलब इस साल का तो गोल यही है, और 2021 का मैंने पूरा प्लान किया है, 2022 का I don't think, तो यही साल है जो है। So maybe I will start making 10 videos a day just to cover that thing. I don't know how that is going to happen, but it will eventually happen, और इसी साल it will happen. So help me make more videos, be in touch. I'm in Noida, if someone wants to meet you can always message me, come. And, uh, so that's it. Thank you everyone for 500 vlog. I'm so happy for this कि मैं ये बना रहा हूँ और फाइनली अब अपलोड करने जा रहा हूँ and, uh, achieve this goal. Don't know what else to say. मिलते हैं जल्दी, बाय बाय।